जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल गवर्नमेंट जॉब्स में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक नई सरकारी भर्ती के बारे में। तो इस भर्ती के जो एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जाएंगे उसको फिल करने के लिए आपके पास कम से कम दसवीं या फिर बारहवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। तो अगर आपके पास दसवीं या फिर बारहवीं पास की मार्कशीट है देन ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है। आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। और जो टोटल वैकेंसी आपको मिलेगी इस भर्ती में वो मिलेगी टोटल 350 वैकेंसी। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस भर्ती की वैकेंसी डिटेल्स के बारे में। तो पोस्ट नेम में आपको इस भर्ती में बीएसएफ हेड कांस्टेबल की वैकेंसी मिलेगी and BSF assistant sub inspector की वैकेंसी आपको मिलेगी इस भर्ती में। और जो टोटल वैकेंसी आपको मिलेगी इस भर्ती में वो मिलेगी टोटल 323 वैकेंसी। इसके बाद अगर हम बात करें मंथली सैलरी डिटेल्स के बारे में, तो अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है देन आपको इस जॉब में लगभग पच्चीस हज़ार से लेकर बावन हज़ार तक मंथली सैलरी दी जाएगी। काफ़ी अच्छी सैलरी आपको मिलेगी इस जॉब में। इसके बाद अगर हम बात करें एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में, तो अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं देन आपकी जो मिनिमम एज है वो होनी चाहिए 18 साल और जो आपकी मैक्सिमम एज है वो होनी चाहिए 25 साल। और जो कैंडिडेट ओबीसी से बिलोंग करते हैं वो 28 साल तक इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। और जो कैंडिडेट एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं वो 30 साल तक इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद अगर हम बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, तो अगर आप इस भर्ती में बीएसएफ हेड कांस्टेबल में अप्लाई करना चाहते हैं देन आपके पास कम से कम बारहवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप बीएसएफ असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर में अप्लाई करना चाहते हैं तो भी आपके पास कम से कम बारहवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए इस भर्ती के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। इसके बाद अगर हम बात करें सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो इस भर्ती में सबसे पहले आपका रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद आपका फिजिकल एंड मेडिकल टेस्ट किया जाएगा, देन आपका स्किल टेस्ट किया जाएगा, उसके बाद आपकी एक फाइनल मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी और अगर आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है देन लास्ट स्टेज में आपके डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन की जाएगी आपकी ज्वाइनिंग के लिए। तो इस तरह से इस भर्ती में कुछ सिलेक्शन किया जाएगा। इसके बाद अगर हम बात करें कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, तो अगस्त 2022 इस भर्ती के जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो लगना स्टार्ट हो जाएंगे और सितंबर 2022 तक इस भर्ती के जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल किए जाएंगे। इसके बाद दोस्तों अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं देन जैसे सभी डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए इस भर्ती के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। इसके बाद अगर हम बात करें एप्लीकेशन फॉर्म की फीस के बारे में, तो इस भर्ती में जो अप्लाई मोड रहेगा वो रहेगा ऑनलाइन। आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जाएंगे। अगर आप जनरल, ओबीसी।
या ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं देन आपकी जो एप्लीकेशन फ़ी लगेगी वो लगेगी दो सौ रुपये। वही अगर आप एस सी या एस टी से बिलोंग करते हैं देन आपकी यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगेगी एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। लास्ट में दोस्तों अगर हम बात करें कि अगर आप इस भर्ती के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं, जैसा कि इस भर्ती का ऑफिशियल Notification पाना चाहते हैं, इस भर्ती में अप्लाई करना चाहते हैं, तो इन सभी के लिंक आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे। वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से सब चेकआउट कर सकते हैं इस भर्ती के बारे में।